खे माई योडियो फैमली वेकड़ माई चैनल सो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ क्रायो फेशल कैपसूल के बारे में नहीं दिख रहां तो चलिए दिखाते हैं क्रायो फेशल कैपसूल तो आपने देखे लिया कि इसकी पैकिंग किस सरी की है यह वाइट किलर के क्यूट से चोटे से बॉक्स में आता है जिसके उपर ब्लू किलर की लेबलिंग होती है इसके अंदर 60 कैपसूल आपको मिलेंगी कहने का मतलब है कि आप इसे 60 ताइम्स यू कर सकते हों क्रायो फेशल कैपसूल जो है वो केरेक्स एस्थेटिक्स नहीं निकाला है किर इसकी रेंज में सी मैंने एक प्रोड़क्त किया जो की है क्रायो फेशल कैपसूल और मैंने सुस्चा की एक कंप्लीट इंफर्मेशन आप सब के साथ इस वीडियो के थरू शेयर कर एक सारी इंफर्मेशन में आपको इस वीडियो के थरू दूँगी क्रायो फेशल कैपसूल अगर आपको ओडर करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर दे दूंगी, आपको इस पर कॉंटेक्ट करना है उस पर कॉंटेक्स कर लेना और अपने लिए वो प् तो आपने दे के लिया कि इसको किस तरीके से प्रिपेर करना है एक बाउल में आपको इस कैपसूल को ओपन करना है तो पाउडर डालना है और उसके नदर चिल्ट वाटर आड़ करना है जो वाटर की क्वांटिटी है वो 40-60 ml होने चाहिए और उसे अच्छे से मिक्स करना है और क्विकली अपने फेस पे अप्लाई करना है अपलाई करने के बाद 10 मिनट तक रहने देना है और उसके बाद अपने face को wash कर लेना है और उसके बाद मिलेंगे आपको बहुत ही बहतरी result तो cryo facial capsule क्या क्या कर सकता है आप उसके बारे में बात करते हैं cryo facial capsule से आपकी skin bright होती है skin tone को even करता है sun burn को repair करता है जबकि force बहुत सदा open होगे और उन्हें minimize करता है तो यह बहुत सारी benefit cryo facial capsules की है अब aesthetic product की एक खासवत और भी है वो यह है कि अगर आप एक process को दूसरे process के साथ connect कर देते हो मतलब combine कर देते हो तो इससे result आपके और भी जादा अच्छे आते है that's your creativity कि आप एक process को दूसरे process के साथ add भी कर सकते हो तो इससे और अच्छे आपको रिजर्ट मिलेंगे तो I hope guys यह वीडियो आपके लिए काफी helpful रहा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज से लाइक ज़रूर करना comment करना अगर आप cryo facial capsules को order करना चाहते हो और share जरूर करना और मेरे चानल को subscribe जरूर करना okay guys this is been my next video bye guys